आपको भी ये पता होगा सर कि पंचायती अब दिन दिन प्रतिदिन अब लुप्त हो रहा है। क्या कहना चाहेंगे?
हाँ उसका कारण है कि कुछ पंच भी उसमें दोषी हो जाते हैं, पक्षपात कर देते हैं, इसलिए ऐसा हो जाता है।
इसलिए करके अब सर पंचायती लुप्त हो रहा है सर।
इस जान मानते हैं पंचायती को, निष्पक्ष पंचायत कर देते हैं, लोग मानते हैं, इसलिए कर देते हैं।
कभी आप सरपंच भी रहे हैं सर, मुखिया भी रहे हैं, फिर भी सर आपको पंचायत है सर, थोड़ा सा आप अपने से नाम बता दीजिए और आप अपना गांव का नाम बता दीजिए सर।
जी नहीं, कभी नहीं। सुबोध कुमार यादव, ग्राम बरारे। अभी
ये ये गांव नहीं, कई गांव आपको जानते हैं। चानन क्षेत्र में एक भी ऐसा गांव नहीं है जहां की आपको नहीं जाना जाता है। तो ऐसा कौन सा काम आप ऐसा किए सर जो कि सभी गांव में आपका नाम जानता है सर?
ये तो सारे गांव के लोग ही बता सकते हैं। ऐसे दो दृष्टिकोण से लोग जानते हैं, एक अच्छाई लोगों को जानते हैं, एक बुराई लोगों को जानते हैं। अब किस दृष्टिकोण से लोग हमें जानते हैं, ये तो जानने वालों बता सकते हैं।
अच्छाई के नाम से आपको जाना जा रहा है सर, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों से बातचीत भी की, आपके बारे में जानकारी ली है, तो आपका आपके बारे में ये बताया गया कि सर जो है पंचायती बहुत अच्छा करते हैं। तो अभी तक आपने कितने पंचायती कर दिए हैं सर?
इसका तो हम काउंटिंग नहीं किए हैं पंचायती का। पंचायत तो करते हैं, अपने क्षेत्र में करते हैं, बाहर भी अदर जिला भी जाते हैं।
कहाँ कहाँ अभी तक सर पंचायती के लिए गए हैं सर?
सिवान तक गए हैं, सिवान, शेखपुरा, जमुई, भागलपुर पंचायती में तो जाते हैं।
पंचायती है, पंचायती कहीं ना कहीं बदनाम होते जा रहा है सर, लोगों ने आप उस पर विश्वास नहीं कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे ये थोड़ा सा जानकारी दीजिए।
उसका भी यही कारण है कि जैसे हम ही लोगों पर विश्वास करता है ग्रामीण लोग जो पंचायती बुला रहा है, और हम ही विश्वासघात कर देते हैं।
जी।
पंच लोग ही कुछ उसमें हैं जो कि विश्वासघात कर देते हैं, किसी का पक्षपात कर देते हैं।
अच्छा अच्छा।
इस वजह से पंचायती का महत्व जो है समाप्त होते जा रहा है।
तो ये पब्लिक के वजह से हो रहा है सर कि पंचायती के वजह से हो रहा है?
पंच के वजह से।
पंच के वजह से हो रहा है।
हाँ, पब्लिक तो मान लिया हमको, लेकिन हम नहीं जानते हैं, हम नहीं मानते हैं कि ये मेरा हित है या मेरा दुश्मन है, इसका बदला लेने के भाव में चले जाते हैं, इसलिए नहीं मानता है पंचायती।
जी जी जी। जी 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 जी।
यदि निष्पक्ष भाव से कर दें तो कोई भी पंचायती मान लेगा।
जी जी। जी जी, माने जो भी अभी गलत हो रहा है तो वो पंच के वजह से हो रहा है।
हाँ, पंच के बजाय कुछ दोषी उधर जनता भी है, कुछ लोग उधर भी बहका देता है, कुछ लोग यह भी सोचता है कि हम अमुक व्यक्ति का बात क्यों माने,
जी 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 जी। जी जी जी, ये सब के कारण सर बदनाम
यही सब वजह है। सीमित है तो उसका विरोध करेंगे।
डर नहीं लगता है सर कि वैसे वैसे बड़े लोगों के साथ आप जो हैं सच्चाई के लिए लड़ जाते हैं, सच्चाई के लिए डट जाते हैं, तो वैसे लोगों से डर नहीं लगता है सर?
डर किसी से नहीं, डर तो हमको किसी से नहीं लगता है। जब हम सच हैं तो डर किसी से नहीं, जब गलत होंगे तब डर होगा।
कितने साल उम्र से सर आप पंचायती कर रहे हैं, इसके बारे में थोड़ा जानकारी दीजिए।
तेईस चौबीस साल के। जैसे अब कोई दो भाई लड़ गया तो एक भाई से यदि हमें लगाव है तो दूसरा भाई नहीं आएगा, तो हमको लगता है कि दोनों भाई मेरे पास बैठे, उसके लिए हम जितना सतत प्रयास करने का होता है, प्रयास करके दोनों को ही एक कर देते हैं, ताकि दोनों से बातचीत हमको हो। अब एक घर में, एक गांव में रह के एक भाई से बात करें और एक भाई से नहीं करें, ये शोभा नहीं देता है।
नवरात्रि किए हुए हैं सर, ये कब से नवरात्रि आप कब से कर रहे हैं सर?
हाँ नवरात्र अट्ठासी नवासी से कर रहे हैं।
ऐसा क्यों सर, क्यों आप ये सब चीज़ों में ज़्यादा लगन आपका है सर?
इसलिए कि हम सनातनी धर्म के हैं।
बहुत सारे सनातन धर्म को मानने वाले हैं सर, लेकिन वो नहीं करते हैं, आप क्यों करते हैं?
अब हर आदमी का अपना इच्छा होता है, हर आदमी का अपना अपना इच्छा, अपना अपना विचार होता है। हमको आस्था है और ऐसे भी हमका, हम लोगों का माने किसी भी जाति समाज में इष्ट देव होते हैं, तो हम यादवों का इष्ट देव श्री कृष्ण और देव देवी दुर्गा ही है,
अच्छा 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 अच्छा, इसीलिए सर आप नवरात्रि।
इसलिए नवरात्र करते हाँ।
अच्छा सर, ये करते होंगे तो पहले रंगबाज का चलता था सर, जो रंगबाज लोग पंचायती करते थे वो मानना पड़ता था, तो उस समय भी आप लड़ जाते थे सर पंचायती?
हाँ। हाँ। उस समय भी लड़ जाते थे, चाहे वो जो कोई हो, जितने भी रंगबाज आए करीब करीब सब विदा हो गए। अनर्गल करने वाले सब लोग विदा हो गए अपने उम्र से पहले, अपना वास्तविक उम्र को बिता नहीं पाए और चले गए।
जी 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 जी। जी जी जी। जी जी।
हम आज भी हैं सच्चाई के बदौलत।
केस कितने हैं सर आपके पास?
दो तीन गो हुआ है पंचायती के माध्यम से, ऐसे कोई केस नहीं है झगड़ा झंझट का।
जैसे होता है माओवादी के लिए केस, दारू वाला केस, लड़ाई झगड़ा वाला केस, वही सब केस सर
जी नहीं, वैसा कोई केस नहीं हम पर है,
एकदम अभी तक निष्पक्ष है सर।
निष्पक्ष।
पढ़ाई लिखाई कहाँ तक किए थे सर?
हम इंटर किए हुए हैं
वो सस्ती जब जो कब दिए थे सर मैट्रिक का एग्जाम?
पचासी में।
कहाँ जाते थे पढ़ने के? उस समय तो और शिक्षा सब बिल्कुल तरीके से लुप्त था सर, तो उस समय आप अपने साथ कितने कितने छात्र माने स्टूडेंट थे यहाँ से पढ़ने के लिए जाते थे?
यहाँ से जाते थे चार।
चार आदमी थे
ऐसे हम अपने क्लास में थे, लाखों चक हाई स्कूल में पढ़े थे, छियालीस विद्यार्थी थे।
मात्र छियालीस विद्यालय।
छियालीस।
तो वो लोग आपका जो दोस्त आपके साथ पढ़ाई लिखाई किए हैं वो अभी क्या कर रहे हैं?
ऐसे अपना कोई कहीं धंधा कर रहा है, कोई रोजगार कर रहा है, कोई खेती कर रहा है।
जी जी। थोड़ा कीजिएगा ताकि ये वीडियो सभी तक पहुंच सके और ये जानकारी हो कि नहीं समाज में किस तरीके से आदमी को रहना चाहिए और कौन सा पंच को पंचायती में बुलाना चाहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।